बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। क्या आपको पता है कि भारत का सबसे पुराना यानी कि पुराणों के जमाने का पौराणिक घोटाला क्या है? जाति वर्ण देखकर परीक्षा में पास या फेल कर देना। कुछ ऐसे ही घोटाले की ओर ध्यान दिलाया है मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री jeetu patwari ने।
कि मुख्यमंत्री के नियंत्रण से प्रशासन बाहर हो चुका है, सरकारी अधिकारी कर्मचारी बाहर हो चुके हैं। एक, एक ऐसा मुख्यमंत्री जिसका तंत्र सुनता ही नहीं है, मंत्री नहीं सुनते, इसलिए ये ढोंग और नाटक और विजु-, वीडियो और विजुअल बनाने पड़ रहे हैं। अरे भैया, पीएससी की एग्जाम पिछले 18 साल से प्रशासनिक सेवाओं पर एक व्यक्ति नहीं लगा पाया, तब किसको सस्पेंड करना चाहिए? आप ही मुख्यमंत्री थे, उसका दोषी कौन?
jeetu patwari ने एमपी के राज्यपाल महोदय को पत्र लिखकर यह जानकारी दी कि किस तरह एमपीपीएससी यानी कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर्स की भर्ती में जातीय भेदभाव किया है। उन्होंने लिखा कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग भारत के संविधान द्वारा स्थापित संवैधानिक निकाय है जो राज्य की सेवाओं में नियुक्ति के लिए परीक्षाओं का आयोजन करता है ताकि योग्य लोक सेवक चयनित हों, लेकिन पूर्ण पारदर्शिता की अपेक्षा यहीं से रहती है। पिछली 6 दिसंबर को जिस परीक्षा का रिजल्ट आया उसमें इंटरव्यू के बाद 95 स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर्स चुने गए। इसमें लिखित परीक्षा के बाद इंटरव्यू लिया गया जिसमें 100 नंबर निर्धारित थे। दरअसल घोटाला यही हो गया। वर्गवार चयनित कैंडिडेट्स को इंटरव्यू में जो नंबर दिए गए उसमें और अन्य सामान्य वर्ग के कैंडिडेट्स के बीच में भेदभाव साफ नजर आता है और ये योग्यता और समानता वाली संवैधानिक मूल भावना के साथ भी खिलवाड़ है। इस पत्र के साथ jeetu patwari ने वो लिस्ट भी जोड़ी है जिसमें इन कैंडिडेट्स को मिले नंबरों और उनके वर्गों को स्पष्ट तौर पर दिखाया गया है, जिसमें जहां एक ओर एससी, एसटी, obc को 38 से 63 नंबर ही दिए गए हैं, वहीं सामान्य वर्ग के कैंडिडेट्स को 75 से 89 तक के भर भर के नंबर देकर परीक्षा में चयनित कर लिया गया। पूर्व मंत्री ने अपने पत्र में यह भी लिखा है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने वर्गीय भेदभाव की मानसिकता से इंटरव्यू में नंबर दिए हैं। इससे जहां एक ओर संवैधानिक संस्था के साथ खिलवाड़ हो रहा है, वहीं पर वंचित वर्ग के युवाओं में हताशा पैदा करने की कोशिश भी ये नजर आती है। jeetu patwari ने मांग की कि इस रिजल्ट को निरस्त करके इन पदों के लिए पुनः इंटरव्यू लिए जाएं और वो भी किसी स्वतंत्र समिति की निगरानी में इंटरव्यू लिए जाएं ताकि ये साफ हो जाए। दर्शकों, ये मांग बहुत नई नहीं है, बहुत पुरानी है, क्योंकि पक्षपाती द्रोणाचार्य की परंपरा वाले शिक्षकों से भरे तमाम संस्थानों में बहुजन प्रतिभावान विद्यार्थियों के साथ लंबे समय से ये भेदभाव होता रहा है। वरिष्ठ पत्रकार दिलीप मंडल लिखते हैं कि भारत का सबसे पुराना और सबसे बड़ा घोटाला है ये। रिटेन में बेहतरीन नंबर, लेकिन इंटरव्यू में जाति देखकर कम नंबर। इसलिए मैं मांग कर रहा हूं कि इंटरव्यू की वीडियो रिकॉर्डिंग हो और उसे वेबसाइट पर अपलोड भी किया जाए, लेकिन सरकार है कि मानती नहीं। एक पुराने लेख में उन्होंने लिखा था कि देश आजाद हुआ ही था, सब तरफ खुशनुमा माहौल था, नया राष्ट्र बन रहा था, लेकिन तभी 1950 में एक हादसा हो गया। नवगठित यूपीएससी ने सिविल सर्विस की पहली परीक्षा करा ली और इसमें अनुसूचित जाति के एक कैंडिडेट अच्युतानंद दास ने रिटेन में कुल 1050 में से 609 नंबर लाकर टॉप कर लिया। अब रिटेन में दूसरे नंबर पर थे एन कृष्णन, वो ब्राह्मण थे, वो भी 602 नंबर के साथ। बस फिर क्या था, जाति का सम्मान दांव पर लग गया, उसे तो बचाना ही था। फिर यूपीएससी ने इंटरव्यू में ब्राह्मण कृष्णन को 260 नंबर दे दिए। इस तरह से कृष्णन सिविल सर्विस के टॉपर बन गए। जातिगत दम्भ ने राहत की सांस ली, लेकिन समस्या का अंत यही नहीं हुआ। अनुसूचित जाति के अच्युतानंद दास को टॉप 20 या 30 में भी रखने से उनके जातिगत स्वाभिमान को ठेस पहुंच रही थी, तो उन्हें इंटरव्यू में सारे कैंडिडेट से कम नंबर, सिर्फ 110 नंबर दे दिए गए। अब रिटेन के टॉपर दास साहब फाइनल में सीधे नीचे 48वें नंबर पर आ गए, लेकिन रिटेन में इतने अच्छे नंबर थे कि इंटरव्यू में सबसे कम नंबर दिए जाने के बावजूद भी वे आईएएस बन गए। तब बहुत विवाद हुआ, लेकिन दास साहब ने जनरल नॉलेज के पेपर में भी टॉप किया था। अब सवाल ये था कि जनरल को जनरल नॉलेज में टॉप हो, इंग्लिश में अच्छे नंबर लाए, वह इंटरव्यू में फिसड्डी आखिर कैसे हो गया? खैर, जाति हित में विवाद को शांत कर दिया गया, लेकिन एक खेल और हो गया। अनिरुद्ध दास गुप्ता, जो कि जाति से ब्राह्मण थे, को रिटेन में चार सौ चौरानवे नंबर लाकर आखिरी पोजीशन पर थे, तो उनको इंटरव्यू में सबसे अधिक दो सौ पैंसठ नंबर दे दिए और वो फाइनल रिजल्ट में दलित अच्युतानंद दास से ऊपर 22वीं रैंक पर आ गए। अब अच्युतानंद दास यूपी कैडर के आईएएस तो बन गए, इस तरह लगातार इंटरव्यू में कम नंबर देकर साल दर साल न जाने कितने S C S T candidates के आत्मविश्वास को तोड़ा गया होगा, आप सोचिए। इस हद तक कि उन्हें अपनी ही प्रतिभा पर शक होने लगा होगा। हाल ही में बालाघाट के रामपायली गांव में स्कूल में एक सवर्ण मानसिकता वाले टीचर द्वारा बहुजन महापुरुषों के योगदान को नकारने और विद्यार्थियों को उनकी जाति का नाम ले लेकर हिकारत भरी तुलना करने का एक मामला भी सामने आया है। यहां भी सवर्ण मानसिकता के उसके उच्च अधिकारियों ने शिकायत करने के बाद भी उस टीचर का बचाव करने की बात सामने आ रही है। वो कोई कसर नहीं छोड़ रहे, सब बचाव करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। कुछ दिनों पहले रायसेन के नवोदय विद्यालय में पदस्थ एक ब्राह्मण टीचर द्वारा बाबा साहब अंबेडकर और संविधान के संबंध में एक भाषण में गलत सूचनाओं का वर्णन किया गया था, वहां पे गलत वक्तव्य दिए गए थे। इसका वीडियो वायरल हो गया। बाद में उस टीचर ने माफी मांग ली, लेकिन प्रशासनिक तौर पर उसके ऊपर कोई दंडात्मक कार्रवाई नहीं हुई, जबकि उक्त टीचर ने भ्रांतियों वाला वक्तव्य एक बड़े समारोह में माइक से दिया था। अब देखना यह है कि इंटरव्यू में हो रहे इस घोटाले पर सरकार और आप सभी आम जनता क्या एक्शन लेंगे। क्या आपको लगता है? आप भी अपने कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। आप बताएं कि आखिर क्या करना चाहिए, आप क्या करेंगे, क्या खामोश बैठे रहेंगे? बहुत बहुत धन्यवाद।